नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 24 नवंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है, क्रोधी नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चंद्रमा है, हेमंत ऋतु है, कार्तिक महीने की कृष्ण पक्ष की नौवीं तिथि है, नक्षत्र पूर्वा है, योग वैधृति है। दिन का जो करण है वह तैतिल है और जो रात का करण है वह गर है। आज के दिन का जो कुलिक काल है वो शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर छप्पन मिनट से लेकर चार बजकर सोलह मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर उनचास मिनट से लेकर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक का होगा। कुलिक काल और अभिजित मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर पाँच बजकर चालीस मिनट तक और यमगंड का दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर एक बजकर पैंतीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन सिंह राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा बुध और गुरु के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार शुक्र के साथ त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ और अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके भाग्य भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ बाहर घूमना फिरना हो सकता है। महत्वपूर्ण लाभ आज के दिन मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ और आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी।
हालांकि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। कुछ अनपेक्षित लाभ भी आपको मिलने की संभावना आज के दिन काफी अच्छी बन रही है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के व्यय भाव स्थित गुरु के साथ और षष्ठ भाव स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके लिए बिजी डे साबित हो सकता है। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, ज़्यादा काम करना पड़ सकता है। महत्वपूर्ण काम, कमिटमेंट, प्रोमिसेस, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ और आपके चतुर्थ भाव और आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर थोड़ा नियंत्रण रखना आवश्यक होगा, खर्चे ज़्यादा बढ़ सकते हैं। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम की शुरुआत भी आज के दिन नहीं करना। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ और आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज आपका कॉन्फिडेंस, एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। हालांकि घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आपको जो समय है वो काफ़ी अच्छा कट सकता है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ और आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। घूमना फिरना आज के दिन ज़्यादा आ सकता है। स्ट्रेस, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन जैसे भाव आज के दिन थोड़े ज़्यादा आ सकते हैं, लेकिन चिंता ना करें, उसका बहुत ज़्यादा परिणाम आपके दैनंदिन जीवन पर नहीं होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ और आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर नियंत्रण रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। आज के दिन आपके खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के राशि में से बुध के साथ और आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड महत्वपूर्ण काम आज के दिन आपके सामने आ सकते हैं। उसी प्रकार कुछ महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ और व्यय भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित शुक्र के साथ ये चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। आज आपका मूड कॉन्फिडेंस काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। कुछ अनपेक्षित लाभ आज के दिन मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। सिर्फ महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन नहीं लेना, दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ और लाभ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। छोटे मोटे इजी मनी मिल सकते हैं। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ और आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। लाभ भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी।
आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। कुछ महत्वपूर्ण लाभ भी आज के दिन आपको मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ और भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन ज्यादा सामने आ सकती है। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के लक्षण आपको दिखाई देते हैं तो उस पर तुरंत काम करना आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम की शुरुआत आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, यह था दिनांक 24 नवंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।